नमस्कार, आप BOLE BHARAT देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। सड़सठवीं BPSC प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के पेपर लीक से जुड़ी हुई एक अहम खबर सामने आ रही है। आर्थिक अपराध इकाई ने जो जांच का अपना दायरा बढ़ाया तो कई और लोगों की भी गिरफ्तारी हुई है और गिरफ्तारी के बाद जब पूछताछ हुई तो कई अहम सुराग निकलकर सामने आए हैं और कुछ डीलों के बारे में भी पता चला है। जी हाँ, BPSC PT के पेपर लीक करवाने के लिए और उसका आंसर देने के लिए 8 से 10 लाख रुपए का डील हुआ था पर कैंडिडेट। कितने कैंडिडेट को पेपर लीक कराकर दिया गया इसकी अभी कोई पुख्ता खबर नहीं है, लेकिन जो खबर मिल रही है उसके अनुसार BPSC PT के पेपर को लीक कराने के पीछे एक बड़ा गिरोह शामिल है। 4 और लोगों की गिरफ्तारी हुई है, उनसे पूछताछ की गई है और जिस IAS अधिकारी का नाम सामने आया था, जिनके मोबाइल नंबर की काफी चर्चा चल रही थी, बताया जा रहा था कि उनके मोबाइल नंबर पे एक शख्स ने BPSC PT का क्वेश्चन पेपर एग्जाम से 17 मिनट पहले भेज दिया था, तो उन ias अधिकारी से पूछताछ के बाद उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है जिसने उन्हें क्वेश्चन पेपर भेजा था। तो अब की खबर के अनुसार लगभग 4 और लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इसके साथ ही साथ कई बैंक अकाउंट्स को सीज कर दिया गया है। Exam से पहले क्वेश्चन पेपर उपलब्ध कराने और उसका जवाब बताने के लिए प्रति कैंडिडेट 8 से 10 लाख रुपए तक की डील हुई थी। शातिर माफियाओं ने यह डील एक दो नहीं बल्कि कई कैंडिडेट्स के साथ में की थी। यह बड़ा खुलासा आर्थिक अपराध शाखा की तरफ से की गई है। हालांकि इसका कोई आधिकारिक दस्तावेज जारी नहीं किया गया है, लेकिन जो सूत्रों से खबर है उसके अनुसार आर्थिक अपराध इकाई इस, अ, जांच के दौरान इस अहम मुद्दे पर पहुंची है कि ये एक बड़ी डील हुई थी। BPSC के एग्जाम की यह शुरुआती डील थी, यह एक एग्जाम बेस्ड डील थी, यानी कि केवल पीटी के लिए यह डील की गई थी। और जो खबर है उसके अनुसार 4 और लोगों को गिरफ्तार किया गया था और जो IAS अधिकारी रंजीत सिंह को उनके मोबाइल पर एग्जाम शुरू होने से पहले सेट सी का क्वेश्चन पेपर भेजने वाला शख्स था, उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया है। शातिर माफियाओं ने यह डील कितने कैंडिडेट्स के साथ की, इस बात की अभी जांच चल रही है। और जो एडीजी हैं आर्थिक अपराध इकाई के, उनके अनुसार अगर बात करें तो गिरफ्तार किए गए सभी लोगों से लंबी पूछताछ की गई है, इनके ठिकानों पर छापेमारी की गई है, वहां से पेपर चोरी करने के कई उपकरण भी बरामद हुए हैं, साथ ही बड़े पैमाने पर कैश में रुपए की बरामदगी हुई है। पूछताछ और छापेमारी के दौरान इनके कई बैंक अकाउंट्स का पता चला है। इन्हीं अकाउंट्स में डील के अनुसार कैंडिडेट से रुपए मंगवाए गए, उसमें लाखों रुपए आए हैं। हर एक अकाउंट्स को खंगाला गया है। इसके बाद सभी अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है। अब तक के इस मामले में कुल आठ लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। एडीजी ने यह भी दावा किया है कि आर्थिक अपराध इकाई की जांच इस मामले में अभी रुकने वाली नहीं है। इस केस की जांच और पड़ताल आगे भी जारी रहेगी। बहुत सारी सूचनाएं मिली हैं, उनका सत्यापन करना है। BPSC से काफी सारे डिटेल्स मांगे गए हैं जिसका अध्ययन चल रहा है। यह कार्रवाई इस केस की दूसरी कड़ी है। इसमें कई और लोगों की गिरफ्तारियां होनी है जिनकी तलाश में छापेमारी चल रही है। तो एक बड़ा और अहम खबर हम आप तक पहुंचा रहे हैं। नए चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है, यानी कि कुल अब आठ लोग गिरफ्तार हो गए हैं। और IAS अधिकारी रंजीत सिंह को, जिस शख्स ने अपने मोबाइल से उन्हें प्रश्न पत्र भेजा था, उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया है। और कई अहम सबूत भी आर्थिक अपराध इकाई को मिले हैं और ये माना जा रहा है कि यह जांच की शुरुआती कड़ी है और इसके तार बड़े-बड़े अधिकारियों और बड़े-बड़े लोगों के साथ जुड़ने बाकी हैं। कई और अधिकारियों के नाम आने की भी खबर सामने आ रही है सूत्रों के अनुसार, और यह भी कहा जा रहा है कि बहुत जल्द कुछ अधिकारियों की गिरफ्तारी भी आप देख सकते हैं। तो बड़ा खुलासा होता आपको नजर आएगा। बिहार के सबसे प्रतिष्ठित आयोग BPSC सड़सठवीं की PT की पेपर लीक के बाद जिस प्रकार से आर्थिक अपराध इकाई ने जांच की शुरुआत की और उसके बाद से लगातार गिरफ्तारियां जारी हैं। कई अहम सुराग का खबर मिलने के बाद ये खबर सामने आई कि ये डील हुई थी एक एग्जाम केवल PT के लिए आठ से दस लाख रुपए की, और उसके बाद ही ये पेपर आउट हुआ है। अब देखना है कि कौन सी बड़ी-बड़ी मछली इसमें फंसती है। बने रहिए BOLE BHARAT के साथ। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।